अभी बीजापुर नक्सली हमले में मारे गए जवानों की चीता ठंडी भी नहीं हुई थी। अब खबर आई है कि छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले में नक्सलियों ने दो पुलिस वालों की गला रेत कर हत्या कर दी। हमले में दर्जनों सैनिकों को मारने के बाद भी माओवादी सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। यह घटना सुकमा जिले के भेजी थाना से सिर्फ आधा किलोमीटर दूर पर हुई। दोनों पुलिस वाले शहीद जो हुए हैं वह पुलिस थाने में तैनात थे। गुरुवार को दोनों जवान बाइक से बाजार की ओर जा रहे थे, तभी इनको रास्ते में रोककर इनके गले को किसी धारदार हथियार से रेत दिया गया और हमलावर जो थे वो मौके से फरार हो गए। छत्तीसगढ़ में सुरक्षा बलों पर हमले की तेईस दिन में यह तीसरी घटना है। एसपी के एल ध्रुव ने बताया है कि घटना की जांच जारी है। जिन जवानों की हत्या की गई है उनके नाम पुनेम हंडमा और धनीराम कश्यप है। नक्सलियों ने दो पुलिस वालों को छत्तीसगढ़ में कोरोना का फैला आतंक जो है भयानक होता जा रहा है। जो फैलाव है वो काफ़ी भयानक हो रहा है और राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने स्वास्थ्य व्यवस्था की पोल खोल दी है। सोशल मीडिया पर एक तस्वीर तेजी से वायरल हो रही है। वायरल तस्वीर में कोरोना के शव को कचरा फेंकने वाली गाड़ी से लाया जा रहा है। मामला दरअसल छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव का है। नगर पंचायत के कचरा फेंकने वाले वाहन में शव को ले जाया गया। तस्वीरें सामने आने के बाद अस्पताल प्रबंधन कुछ भी बोलने से इनकार कर रहा है। तस्वीरों में दिख रहे कुछ लोग पीपीई किट पहने कचरे की गाड़ी से शव को उतार रहे हैं। राजनांदगांव जिले के डोंगरगांव में कोरोना से गंभीर दो सगी बहनों समेत तीन लोगों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि जिला अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी है और ऑक्सीजन नहीं मिलने से उनकी मौत हुई है। इसके अलावा डोंगरगांव में सरकारी अस्पताल में एक कोरोना पीड़ित व्यक्ति अपना दम तोड़ चुका है। बताया जा रहा है कि राज्य में ऑक्सीजन की कमी के चलते कोरोना मरीजों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। हालाँकि सरकार भिलाई इस्पात कंपनी से ऑक्सीजन सिलेंडर आयात कर रही है। तो कहीं ना कहीं ये मानवता को शर्मसार कर देने वाली ये घटना सामने आई है, जहाँ पर छत्तीसगढ़ में कोरोना के रफ्तार बढ़ रहे हैं, तो वहीं पे ये जो तस्वीरें आई है तो मानवता पर कई सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं कि आखिर वजह क्या रही। इस तरीके से ये तस्वीरें सामने आई कि जो क्या एम्बुलेंस नहीं थे कि कचरे वाली गाड़ी में शव का इस तरीके से अपमान किया गया है। कहीं ना कहीं तो इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि जिला प्रशासन की जो बड़ी लापरवाही देखने को मिली है कि कचरे के गाड़ी से जो है वो शव को लेके जाया गया है और फेंक जिस तरीके से दफन किया जा रहा है, तो कई सवालिया निशान, गंभीर निशान खड़े हो रहे हैं। आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं कि दो लोग नीचे स्टैंड लेके खड़े हुए हैं और दो लोग कचरे की गाड़ी के ऊपर खड़े हुए हैं और वहां से शव को निकाल रहे हैं, जो इसका फोटो जो है बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। इस वक्त की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News.